जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका self study classes with Sumit Jain YouTube channel में। दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट हो चुका है तो सभी लोग लाइक कर दें और वीडियो को दोस्तों शेयर भी करना है। जिन भी साथियों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और दोस्तों आप चैनल के ज्वाइन मेंबर बनकर चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं और ज्वाइन व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ सकते हैं जहां पर आपको पीडीएफ स्टडी मटेरियल प्राप्त होता है। ठीक है, तो दोस्तों आज हम hindisahitya का आदिकाल का नामकरण पढ़ने वाले हैं, वो भी फनी ट्रिक से। ठीक है, सारे आपको याद हो जाएंगे, बहुत सारे कई बार पूछे जाते हैं, यहां से एक क्वेश्चन आपका हर एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, तो दोस्तों नामकरण के बारे में सबसे पहले हम बात करें कि आदिकाल को वीर गाथा काल नाम किसने दिया है, तो ये चीज तो सभी को पता है लगभग। तो जल्दी से अगर आपसे बन रहा है तो उत्तर आपको बता देना है कि सर आदिकाल को जो वीर गाथा काल नाम दिया है वो दिया है रामचंद्र शुक्ल ने, यानी ए नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। और यहां पर आया है बी वीर और यहां पर आया है राम, है ना। तो राम कैसे पुरुष थे? बोले सर वीर पुरुष थे, है ना। कैसे थे? वीर पुरुष। तो वीर गाथा काल कौन बोलेगा? रामचंद्र शुक्ल, यानी ए नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, अगला है दोस्तों आदिकाल को सिद्धांत सिद्ध सामंत काल किसने दिया? सिद्ध सामंत काल बताना है दोस्तों। और आपको पता है कि जो पंडित लोग होते हैं, पंडित, इनके पास सिद्धि बहुत होती है, होती कि नहीं होती? अब आप लोगों को ही बताना है। पंडितों के बाद सिद्धि होती है, ये सिद्ध पुरुष होते हैं। तो ये सिद्ध सामंत काल कौन बोलेगा? कौन बोलेगा? कोई पंडित ही होगा, यानी कि पंडित राहुल सांकृत्यायन। इन्होंने कहा कि ये तो सिद्ध सामंत काल है, पंडित को तो सिद्धि ही दिखेगी, है ना, तो वो सिद्ध सामंत काल बोला इन्होंने। ठीक है, अगला देखो दोस्तों, आदि काल को संधि काल एवं चारण काल किसने कहा? संधि काल और चारण काल। जैसे ही संधि की बात आती है दोस्तों तो आपने रामायण देखी होगी, है ना। देखिए ना सभी ने रामायण कि नहीं देखी? बोले सर रामायण देखी है। रावण से बार बार बोला जा रहा था कि आप संधि कर लो राम से और चरण पकड़ लो राम के। बार बार बोलते थे ना, जितने भी दूत जाते थे, अंगद गया तो उसने कहा कि आप संधि कर लो, चरण पकड़ लो, अभी भी मौका है। किसके? राम के। तो ये संधि काल और चारण काल कौन बोलेगा? कौन बोलेगा? कोई राम ही आएंगे, यानी कि राम कुमार वर्मा। ठीक है, इन्होंने दोस्तों 750 से 1000 के काल को बोला संधि काल और 1000 के बाद के काल को चारण काल नाम दिया। किसने? राम कुमार वर्मा जी ने। ठीक है, ऐसे याद रखेंगे। अगला है दोस्तों आदि काल को बीज वपन काल नाम किसने दिया? अब चार विकल्प हैं दोस्तों। आपको पता है कि विश्व में अहिंसा के बीज किसने बोए? अहिंसा के बीज किसने बोए? अहिंसा की बात किसने की है? और वो की है किसने? महावीर भगवान ने। किसने की है? महावीर भगवान ने अहिंसा की बात की है, अहिंसा के बीज बोए हैं। तो यहां पर बीज बोए तो बीज वपन काल, और किसने बोए हैं बीज अहिंसा के?
महावीर ने, तो महावीर प्रसाद द्विवेदी। बोले सर अहिंसा के बीज बोए हैं महावीर भगवान ने, तो बीज वपन काल कौन बोलेंगे? महावीर प्रसाद द्विवेदी, यानी ए नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। और दोस्तों अगला क्वेश्चन है, आदि काल को अपभ्रंश काल किसने कहा है? बहुत ही बढ़िया है दोस्तों, और बताना है आपको, है ना। चार विकल्प हैं, चार में से चयन करना है और आपका क्या हो जाएगा? बोले अपभ्रंश को तो गोली मारो, धीरे से हिंदी की बात करो। अपभ्रंश को तो गोली मारो, धीरे से हिंदी की बात करो, है ना। और गोली मारो तो गुलेरी और धीरे से हिंदी की बात करो तो धीरेन्द्र वर्मा ने अपभ्रंश काल कहा है दोस्तों। अपभ्रंश काल आदि काल को, अपभ्रंश को गोली मारो, धीरे से हिंदी की बात करो, तो गोली से गुलेरी और धीरे से धीरेन्द्र वर्मा, इन्होंने दोनों ही अपभ्रंश काल कहा है आदि काल को, ठीक है। इस प्रकार से याद करेंगे। अगला है आदि काल को संक्रमण काल किसने कहा है दोस्तों? संक्रमण काल, चार विकल्प हैं और आपको पता है संक्रमण का काल चल ही रहा है, है ना। घर वाले बोलते हैं ज्यादा हरिश्चंद्र मत बनो, खेलने कोई नहीं जाएगा, खेलने बाहर खेलने कोई नहीं जाएगा। किससे बोलते हैं? बच्चों से घर वाले बोलते हैं कि ज्यादा हरिश्चंद्र मत बनो, कोई भी खेलने नहीं जाएगा, है ना, नहीं तो क्या हो जाएगा, संक्रमण हो जाएगा। तो खेलने नहीं जाएगा तो आपका राम खेलावन पांडे, है ना, हरिश्चंद्र मत बनो तो हरिश्चंद्र वर्मा, इन दोनों ने ही दोस्तों संक्रमण काल कहा है आदि काल को, ठीक है। ये चीज याद रखनी। आपसे पूछा जाएगा आदि काल को संक्रमण काल किसने कहा है, बोले खेलने जाते हैं तो संक्रमण हो जाता है, है ना, और घर वाले बोलते कि हरिश्चंद्र मत बनो, खेलने नहीं जाना, है ना। तो हरिश्चंद्र वर्मा और राम खेलावन पांडे, इन्होंने कहा है संक्रमण काल आदि काल को, ठीक है। अगला है दोस्तों आदि काल को अंधकाल, अंधकार और बाल्यावस्था काल नाम किसने दिया? बहुत ही बढ़िया है दोस्तों। अब अंधकार काल और अंधकाल ये अलग अलग हैं, है ना, नाम दिया है। तो अंधकाल और बाल्यावस्था जो नाम दिया है वो दिया है किसने? रमाशंकर शुक्ल रसाल ने। किसने दिया? रमाशंकर शुक्ल रसाल ने दिया है, है ना। और बोले जो बाल्यावस्था में रस है वो कहीं भी कोई भी अवस्था में नहीं है, रस से रसाल, ठीक है, रसाल बाल्यावस्था काल रसाल ने कहा है, अंधकाल भी रसाल ने कहा है, ठीक है। किसने? रमाशंकर शुक्ल रसाल ने, ठीक है, अंधकाल। अगला दोस्तों आदिकाल को वीर काल किसने कहा है? बोले सर दुनिया में पूरे विश्व में वीर लोगों की बहुत इज्जत की जाती है, है ना। जो वीर होते हैं पूरे विश्व में उनका नाम होता है, उनकी क्या बचती है, है ना, उनकी सत्ता होती है। तो ये वीर आया है तो वीरों की सत्ता कहाँ होती है, वीरों का नाम कहाँ होता है? विश्व में होता है। तो वीर काल कौन बोलेगा? विश्वनाथ प्रसाद बोलेंगे। कौन बोलेंगे? विश्वनाथ प्रसाद। इस प्रकार से। अगला है दोस्तों आदिकाल को चारण काल नाम किसने दिया? चारण काल। अब चार विकल्प हैं। अपन लोग बोलते ना कि श्री राम के चरणों में गिर परे, क्या परे? गिर परे। तो चारण काल कौन बोलेंगे? चारण काल। गिर परे तो ग्रियर्सन, है ना। चरणों में गिरना है, हमें चरणों में गिरना है, श्री राम के चरणों में गिरना है। तो चारण काल किसने? चारणों में गिर, चरणों में गिर तो ग्रियर्सन, चरणों में गिर तो ग्रियर्सन ने कहा चारण काल। और संधि काल और चारण काल किसने? रामकुमार वर्मा ने भी कहा है, ठीक है। अगला है दोस्तों आदिकाल को आदिकाल नाम किसने दिया? तो आदिकाल नाम दिया तो बोले सर आदिकाल का जो उदय हुआ वो एक बार हुआ, हजारों बार नहीं होता। क्या नहीं होता? आदिकाल का उदय एक बार होता है, उसे ही हम आदिकाल बोलते हैं, हजारों बार नहीं होता। तो आदिकाल जो नाम दिया वो हजारी प्रसाद द्विवेदी ने दिया। बोले ये आदिकाल है, आदिकाल है, एक बार नहीं मैं हजार बार बोल सकता हूं ये आदिकाल है। किसने कहा? हजारी प्रसाद द्विवेदी ने हजारों हजार बार कहा आदिकाल, ठीक है। तो इस प्रकार से आदिकाल बी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। आदिकाल को आधार काल किसने कहा दोस्तों? आधार बताना, यहां पर आया है आधार, और किसने कहा है, किसने कहा है? तो यह से याद रख लेना, मोहन का आधार कार्ड, मोहन का आधार कार्ड, ठीक है, मोहन का आधार कार्ड, इस प्रकार से, ठीक है। तो मोहन से हो जाएगी मोहन अवस्थी और आधार से आधार काल, ठीक है, आधार काल या फिर आधार कार्ड किसका? मोहन का। तो मोहन अवस्थी ने कहा है आधार काल, ठीक है, इस प्रकार से याद रखेंगे। अगला है आदिकाल को पुरानी हिंदी का काल नाम किसने दिया? पुरानी हिंदी। और दोस्तों आपने देखा होगा कि साहित्यिक हिंदी को अप किसने माना था? पुरानी साहित्यिक अपभ्रंश को माना था किसने? शुक्ल जी ने। पुरानी हिंदी को अपभ्रंश माना था किसने? गुलेरी जी ने। तो पुरानी हिंदी का काल जो कहा है वो किसने कहा है? गुलेरी जी ने। गुलेरी, पुरानी हिंदी का काल गुलेरी जी, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, ठीक है। इन्होंने कहा कि पुरानी हिंदी का काल है, पुरानी हिंदी का काल, आदि काल पुरानी हिंदी का काल है, सा नंबर गुलेरी जी ने ही कहा है, ठीक है, इसको याद रखेंगे। अगला है दोस्तों आदिकाल को उद्भव काल किसने कहा है? उद्भव काल। और आपको पता है अपन लोग क्या बोलते हैं कि इस पृथ्वी पर वासुदेव का क्या हुआ? उद्भव हुआ है। वासुदेव का उद्भव हुआ है, अब पाप क्या हो जाएंगे? नष्ट हो जाएंगे। तो ये उद्भव हुआ है किसका? वासुदेव का उद्भव, वासुदेव। तो वासुदेव सिंह ने कहा है दोस्तों उद्भव काल हिंदी के आदिकाल को, ठीक है, वासुदेव। अगला है आदिकाल को अपभ्रंश काल, जातीय साहित्य का उदय। अपभ्रंश काल, जातीय साहित्य का उदय, ये नाम किसने दिया है? बहुत ही बढ़िया नाम है और आपको पता भी होनी चाहिए। और ये नाम दिया है दोस्तों किसने? बच्चन सिंह ने। अपभ्रंश काल, जातीय साहित्य का उदय, ठीक है। अब बोले सर बच्चन जो होते हैं, बच्चन लोग, बच्चे लोग होते हैं, उन्हें उन्हें क्या करना जाति पाति से, है ना, उन्हें जाति आति से कुछ नहीं रहता। यहां पर जाति आया तो बच्चे लोग जाति आति का भेद नहीं रखते। तो जातीय साहित्य का उदय, अपभ्रंश काल, जातीय साहित्य का उदय, बच्चन, बच्चे से बच्चन से, ठीक है, इस प्रकार से डी नंबर आपका सही होगा। आदिकाल को प्रारंभिक काल और शून्य काल नाम किसने दिया?
प्रारंभिक काल और शून्य काल, बहुत ही बढ़िया प्रश्न है दोस्तों। और जब हम कोई भी चीज प्रारंभ करते हैं तो क्या बोलते हैं यार, प्रारंभ कर रहे हैं, श्री गणेश करो, श्री गणेश करो यानी कि प्रारंभ करो, श्री गणेश करो यानी प्रारंभ करो, है ना। तो प्रारंभिक काल कौन बोलेंगे, कौन बोलेंगे? गणपति चंद्रगुप्त। किसने कहा प्रारंभिक काल और शून्य काल? गणपति चंद्रगुप्त, यानी सा नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। श्री गणेश करो, है ना, प्रारंभ करो, श्री गणेश करो, इस प्रकार से। अगला है आदिकाल को वीर प्रशस्ति युग नाम किसने दिया? वीर प्रशस्ति विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, गणपति चंद्रगुप्त ने या फिर विजयेंद्र स्नातक ने। दोस्तों आपको पता है कि वीर लोग ही विजय होते हैं, वीर लोग ही क्या होते हैं, विजय होते हैं, है ना। तो वीर लोग क्या होते हैं, विजय होते हैं। तो वीर प्रशस्ति युग कौन बोलेगा? विजयेंद्र स्नातक, विजयेंद्र स्नातक यानी डी नंबर। वीर प्रशस्ति युग किसने कहा? बोले सर वीर लोग विजय होते हैं, तो विजयेंद्र स्नातक, डी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, है ना। अगला क्वेश्चन है आदिकाल को प्राचीन काल नाम किसने दिया? विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, गणपति चंद्रगुप्त ने या फिर शंभुनाथ सिंह ने। तो आदिकाल को प्राचीन काल जो नाम दिया है वो किसने दिया है? और आपको पता है दोस्तों, आपसे बोले कि आप किसकी पूजा करते हैं तो बोले हम शंकर जी की करते हैं। आपके पापा किसकी करते हैं? शंकर जी की। आपके दादा किसकी करते हैं? शंकर जी की। अरे बोले सर बात बिल्कुल नहीं करो, हमारे घर में प्राचीन काल से ही शंभूनाथ की पूजा करते आ रहे हैं। शंभू है ना, बोलते हैं ना श्री जय शंकर जी को शंभू, है ना। तो बोले हम प्राचीन काल से ही शंभू की पूजा करते आ रहे हैं, तो शंभूनाथ से हैं। प्राचीन काल कौन बोलेंगे? शंभूनाथ से हैं, है ना, शंभूनाथ से हैं, यानी डी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, शंभूनाथ से, ठीक है। अगला है दोस्तों आदिकाल को संक्रांति काल किसने किया? संक्रांति, संक्रांति से अब ऐसा नहीं लग रहा कि संक्रांत एक त्योहार होता ना, संक्रांत, संक्रांति आ गई अपन बोलते, तो क्या होता है संक्रांति में? लड्डू वड्डू का प्रसाद मिलता है। काय का प्रसाद मिलता है? लड्डू वड्डू का प्रसाद मिलता है सभी को। तो ये संक्रांति में प्रसाद मिलता है, तो संक्रांति काल कौन बोलेंगे? कौन बोलेंगे? कोई प्रसाद ही होंगे, राम प्रसाद मिश्र। कौन होंगे? राम प्रसाद मिश्र। तो प्रसाद मिलता है संक्रांति को, तो राम प्रसाद मिश्र ने कहा है संक्रांति काल, ठीक है, यानी डी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है। अगला है दोस्तों आदिकाल को अनिर्दिष्ट लोक प्रवृत्ति का युग किसने कहा? यानी कि प्रश्न क्रमांक 19, आदिकाल को अनिर्दिष्ट लोक प्रवृत्ति का युग विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, रामचंद्र शुक्ल ने या फिर राम प्रसाद मिश्र ने।
तो आदिकाल को अनिर्दिष्ट लोक प्रवृत्ति का जो युग कहा है वो कहा है रामचंद्र शुक्ल ने, है ना। ये बहुत ही बढ़िया है, अनिर्दिष्ट लोक प्रवृत्ति का युग था आदिकाल, ऐसा कथन कहने वाले थे तो वो रामचंद्र शुक्ल जी थे, सी नंबर। और आपको पता है कि रामचंद्र शुक्ल ने प्रवृत्तियों के आधार पर कालों का नामकरण किया, प्रवृत्तियों के आधार पर। तो इन्होंने अनिर्दिष्ट लोक प्रवृत्ति का काल कहा है। अब प्रवृत्ति आया तो समझ जाना कि रामचंद्र शुक्ल ने ही कहा होगा, ठीक है। अगला है आदिकाल को आरंभिक काल नाम किसने दिया? दोस्तों हमने पढ़ा था प्रारंभ कोई हम कार्य करते हैं प्रारंभ, तो श्री गणेश करते हैं प्रारंभ। अब यहां पर आरंभिक काल आ गया तो एक बात याद रख लेना कि आरंभिक में जब आप कोई भी चीज करते हो आरंभिक में तो क्या करते हो कि सब मिश्रित कर देते हो, है ना, ये भी ले लो वो भी ले लो, सब मिश्रित कर देते हो। क्या करते हो? मिश्रित कर देते हो आरंभ में, फिर धीरे धीरे से अपना ब्रांड बनाते हो, ब्रांड। तो आरंभ में हम सब मिश्र कर देते हैं, तो मिश्र बंधु, ये मिश्र बंधु ने कहा था आरंभिक काल, यानी डी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, मिश्र बंधु, ठीक है। तो यहां पर दोस्तों जितने भी आपके नामकरण से संबंधित थे, जितने विद्वानों के मत थे, वो पूरे विद्वान मैंने आपको बता दिए, याद भी आपको करवा दी जहां जैसी ट्रिक निकली। अब आपको बताना है कि आदिकाल को अत्यधिक विरोधी एवं व्याघातों का युग किसने कहा। बहुत ही बढ़िया प्रश्न है, अत्यधिक विरोधी एवं व्याघातों का युग ये किसने कहा, ऐसे कथन भी पूछे जाते हैं। और यहां पर आपका अत्यधिक विरोधी और व्याघातों का युग कहा है हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने इन्होंने कहा कि आदिकाल के तो आदिकाल के बारे में तो हजारों विरोध हैं, हजारों विरोध हैं, तो इन्होंने कहा कि अत्यधिक विरोधी एवं व्याघातों का योग है। हजारी, हजारों विरोध हैं तो हजारी ने कह दिया कि अत्यधिक विरोधी एवं व्याघातों का योग, इसको याद रख लेना, ठीक है। कितने विरोध हैं? हजारों, तो विरोधी एवं व्याघातों का योग कौन बोलेगा? हजारी प्रसाद द्विवेदी, ठीक है। अगला है दोस्तों आदिकाल को अंधकार काल किसने कहा? अंधकार, अभी हमने अंधकाल पढ़ा था रमाशंकर शुक्ल रसाल का, अब यहां अंधकार काल दिया है, तो अंधकार काल किसने कहा है? और आपको पता है कि दोस्तों अगर पृथ्वी पर क्या नहीं होता, सूर्य का प्रकाश नहीं होता तो क्या होता? अंधकार होता। कहां पर? पृथ्वी पर, ठीक है। तो पृथ्वी कमल कुल श्रेष्ठ, पृथ्वी कमल कुल श्रेष्ठ ने कहा अंधकार काल, है ना। तो पृथ्वी पर अंधकार होता अगर सूर्य नहीं होता तो अंधकार, ठीक है। तो पृथ्वी नाथ कमल कुल श्रेष्ठ, यानी डी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन आपको चैलेंज प्रश्न है, आदि काल को बीज वपन काल किसने कहा है, ये आपको बतानी है। इसका उत्तर आपको कमेंट में लिखना है, अगर आपसे बनता है तो आप कमेंट में जरूर लिखें, मैं आपके कमेंट जरूर देखता हूं कौन कितना अच्छा लिखता है। हजारी प्रसाद के बारे में आप क्या जानते हैं, वासुदेव सिंह के बारे में क्या जानते हैं, ग्रियर्सन के बारे में क्या जानते हैं, ये आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर करें और जो भी साथी अभी तक व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं, nine zero nine eight six zero nine two nine one ये व्हाट्सअप नंबर है दोस्तों, इससे जुड़ सकते हैं। और आप ज्वाइन मेंबर जरूर बने चैनल के, चैनल को सपोर्ट करें ज्वाइन मेंबर बनकर। और ज्वाइन मेंबरों के लिए अलग से व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया है, वो अलग से एक उनका व्हाट्सएप ग्रुप है जहां पर उनको स्टडी मटेरियल और पीडीएफ आदि जितना भी मैं पढ़ाता हूं उनको पीडीएफ आदि मिलती है, ठीक है। तो आप भी ज्वाइन मेंबर बनके व्हाट्सएप ज्वाइन व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें। और आईएएस स्टडी ट्रिक दोस्तों ये अपना टेलीग्राम ग्रुप है, इसमें आप जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करके शेयर अवश्य करें। आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। जय हिंद।